नमस्कार फ्रेंड, टर्म है discussion के लिए हमारे पास Irresistible Impulse. यहाँ पर जो इसका रिलेशन है वो section 84 of the Indian Penal Code के साथ है। तो जैसे कि ये वर्ड है Irresistible Impulse, इररिजिस्टिबल वो चीज़ जिसको रोका ना जा सके, इम्पल्स कोई तीव्र इच्छा, बड़ी एक डिज़ायर होती है फास्ट किसी चीज़ को करने की, बिना ये सोचे कि इसके परिणाम या इसके कंसिक्वेंसेस क्या होंगे। Irresistible Impulse जो है इसको भी एक तरह से एक डिफेंस बनाया जा सकता है। अगर कोई आदमी क्राइम कमिट करता है और वो इससे इफेक्टेड है तो वो कह सकता है कि भाई मैंने जो ये क्राइम किया है वो इस Irresistible Impulse के अंडर किया है, इसलिए ये मेरी अपनी विल या मेरी अपनी इच्छा के अनुसार ये क्राइम नहीं किया गया है। इसी के रिलेशन में एक वर्ड और मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहता हूँ जिसको कि क्लेप्टोमेनिया कहा जाता है। तो ये एक तरह की डिजीज़ कह लीजिए, बीमारी कह लीजिए, जिसमें कि जो व्यक्ति है उसको एक तीव्र इच्छा होती है चीज़ों को चुराने की या चोरी करने की। तो ये इसको एक तरह से डिजीज़ माना गया है, जो कि इस वर्ड का अगर आप मीनिंग देखेंगे डिक्शनरी तो उससे प्रूव हो जाता है। तो यहाँ पर जो Irresistible Impulse का एक डिफेंस है वो तभी लिया जा सकता है, इसकी एक कंडीशन है कि भाई जब आपके पास एंटीसीडेंट इंसेन हिस्ट्री हो, यानी कि at the time of commission of act, यानी कि जब एक्ट किया गया तभी नहीं, उससे पहले भी ये व्यक्ति जो था इस बीमारी से ग्रसित था, तभी आप इसका डिफेंस ले सकते हैं और तभी वैलिडली उसको जो कोर्ट है अप्रूव कर सकता है। अपने आप में ये कोई डिफेंस नहीं होता है। जैसे कि कोई व्यक्ति कहे कि भाई मुझे तो Irresistible Impulse हुआ और मैंने ये काम कर दिया, जी नहीं, ये नहीं होगा। उसकी जो बैकग्राउंड है वो भी देखी जाएगी और ये भी देखा जाएगा कि भाई वो जो उसने एक्ट किया तो उसमें जो ये Irresistible Impulse था इसने किस हद तक ये जो उस पर इफेक्ट है किया है। क्योंकि जब भी कोर्ट इस चीज़ को कंसीडर करता है तो कोर्ट ये देखता है कि क्या जो Irresistible Impulse है उसने इस हद तक उसको कमज़ोर कर दिया कि वो अपने आप को नहीं रोक सका और उसने वो कर दिया। फिर चाहे उसको ये पता हो कि वो जो कर रहा है वो सही है या गलत है, यानी कि आपको ये नॉलेज तो होता है कि भाई मैं जो कर रहा हूँ वो गलत है, परंतु आपके पास इतना कंट्रोल जो है वो सेल्फ नहीं होता है, सेल्फ कंट्रोल नहीं होता है कि आप अपने आप को रोक सकें वो करने से। तो ये चीज़ भी मायने रखती है और इसी चीज़ को देखा जाता है। इसमें हमारे पास एक केस लॉ है आर वर्सेस हेन्स का, जिसमें कि एक प्रिजनर जो होता है जब उस पर मर्डर का चार्ज लगता है, पर जो प्रोसिक्यूशन होता है वो उस मर्डर के लिए कोई मोटिव बताने में सफल नहीं होता है। तो इस पे जो एक इन्फ्रेंस लेने की कोशिश की जाती है या एक तरह का कोई आइडिया डिड्यूस करने की कोशिश की जाती है कि भाई ये जो है वो Irresistible Impulse का केस है कि यहाँ पर कोई मोटिव तो है नहीं, तो इसने जो किया होगा वो Irresistible Impulse के कारण ही हुआ होगा, जिसको कि कोर्ट ने नकार दिया और कोर्ट ने कहा कि भाई ये मर्डर है। क्यों? क्योंकि कोर्ट ने कहा कि भाई अगर कहीं कोई मोटिव नहीं है किसी क्राइम को करने का, जो कि हालाँकि जनरली होता नहीं है, मोटिव होता है, कई बार वो छुपा हुआ होता है, कई बार बहुत फार फ्लंग, बहुत दूर या बहुत रिमोट होता है, बट फिर भी अगर नहीं है तो हम ये नहीं मान सकते कि भाई ये केस Irresistible Impulse का था सिर्फ इसलिए क्योंकि यहाँ पर कोई मोटिव नहीं दिख रहा है। Irresistible Impulse का जो केस है उसकी कुछ कंडीशन है और वो उन कंडीशन पर ही बेस्ड हो सकता है। तो यानी कहने का मतलब ये है कि Irresistible Impulse कुछ ऐसा करने की इच्छा जिसको कि आप कंट्रोल ना कर सकें, और ये इच्छा या डिज़ायर जो है, विश जो है, बहुत तीव्र है। अगर उसका आपको इंसैनिटी के रूप में डिफेंस चाहिए तो आपको ये भी प्रूव करना पड़ेगा कि भाई at the time of act ये आदमी उसके इन्फ्लुएंस के अंडर था, इससे पहले भी इसकी हिस्ट्री रह चुकी है और इसने जो किया है वो उसके अंडर रहते हुए ही किया है। मतलब कि इतना ज़्यादा अपना कंट्रोल ये लूज़ कर चुका था अपने ऊपर कि वह रोक नहीं सका अपने आप को वो करने से। हालांकि उसको पता था कि ये जो है वो सही नहीं है, फिर भी वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सका। अगर ये सारे पैरामीटर्स मीट होते हैं एट अ पर्टिकुलर पॉइंट या पर्टिकुलर केस में, तो फिर आप कह सकते हैं कि भाई इसको इंसैनिटी का डिफेंस मिल सकता है।